हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम देखेंगे अगर हमें Container के अंदर अपना gradient लगाना होता है या हमें Container की कोई box shadow देनी होती है तो वो हम कैसे देते हैं। तो बिना किसी तरह के वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले इंट्रो चला लेते हैं। तो चलिए अब समझते हैं हम gradient अप्लाई कैसे करते हैं। पर उससे पहले पावर पॉइंट में चलते हैं और जो भी gradient अप्लाई करने का कॉन्सेप्ट है उसको वहाँ एकदम क्लियर कर लेते हैं, फिर यहाँ के एकदम ईजिली उसे कोड कर देंगे। तो चलते हैं अपने पावर पॉइंट में। तो देखिए जो हमने Container बनाया उसके अंदर जो हमारी डेकोरेशन प्रॉपर्टी होती है उसके अंदर आपको पास करना है अपने gradient. अब gradient के सामने आपको लिखना है अपना Linear gradient. अब इस Linear gradient के अंदर दो चार प्रॉपर्टी होती है, उनको पहले देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले प्रॉपर्टी होती है कि कलर्स। अब ये कलर्स एक लिस्ट होती है क्योंकि हमें इसमें एक से ज़्यादा कलर्स पास करने होते हैं। तो मान लीजिए आपने कलर्स में पास किया रेड और दूसरा हमने पास किया ग्रीन, तो ये हमारी कलर्स की जो पहली लिस्ट थी वो कंप्लीट हो गई। और दूसरी प्रॉपर्टी होती है इसमें हमारी बिगिन। इसमें क्या होता है, जो भी आपने Container बनाया उसमें जो हमारा पहला कलर है वो हमारा स्टार्ट कहाँ से होना चाहिए, ओके। और अगली प्रॉपर्टी होती है हमारे पास एंड। अब इसमें क्या होता है, जो भी हमने Container बनाया उसमें जो भी हमने कलर्स लिस्ट में लास्ट कलर पास किया है वो खत्म कहाँ पे होगा, ओके। इसके बाद होता है स्टॉप्स। अब स्टॉप्स के अंदर क्या होता है, मान लीजिए आपने रेड और ग्रीन कलर पास किया था और ये रहा हमारा Container. स्टॉप्स के अंदर आपको वो वैल्यू पास करनी होती है कि आप रेड कलर Container में कहाँ से चाहते हो, ग्रीन कलर कहाँ से स्टार्ट चाहते हो। तो ये होता है जीरो और ये होता है हमारा Container का वन। अगर आप स्टॉप से मान लीजिए पॉइंट टू और पॉइंट सिक्स दो वैल्यू देंगे, आप जितने कलर्स देंगे आपको उतनी वैल्यू देनी होगी। तो पॉइंट टू मान लीजिए हमारे रेड के लिए थी और पॉइंट सिक्स ग्रीन के लिए। तो अब क्या होगा, पॉइंट टू तक हमारा रेड कलर आपका पूरा शो होगा Container में। उसके बाद पॉइंट सिक्स से हमारा वन तक आपको पूरा ग्रीन कलर शो होगा। लेकिन ये जो इतना एरिया है पॉइंट टू से पॉइंट सिक्स, इसमें आपको रेड और ग्रीन का gradient शो हो जाएगा, ओके। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट होता है हमारा gradient का। अब चल के इसे एकदम ईजी वे में कोड करते हैं, ओके। तो चलते हैं अपने वी एस कोड पे। तो देखिए यहाँ पे हमने पहले से एक Container बनाया है जिसकी हाइट 300 है, विड्थ 300 है और डेकोरेशन के अंदर हमने उसका कलर्स दिया था कलर्स डॉट ऑरेंज। अब यही हमें अपना gradient डिफाइन करना होता है, तो इस कलर्स को रिमूव करते हैं और यहाँ पे लिखते हैं gradient और उसके बाद हमें लिखना है अपना Linear gradient. और इसके अंदर जो सबसे पहली प्रॉपर्टी होती है वो होती है कलर्स। अब कलर्स में एक लिस्ट होती है कि हमें कौन कौन से कलर्स यूज करने हैं, तो पहले वो देखते हैं। तो मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ कलर्स और ये होती है हमारी एक लिस्ट। अब इसके अंदर हमें अपने दो कलर पास करने हैं, तो पहला मैं दे देता हूँ colours dot pink, colours dot pink, colours dot pink और दूसरा कलर देता हूँ colours dot purple, colours dot purple. तो यहाँ पे सेव करूंगा तो आपको एक gradient शो होगा, ये देखिए, ठीक है। तो देखिए अब हमारा gradient स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, ये हो रहा है सेंटर लेफ्ट से स्टार्ट, और एंड कहाँ पे हो रहा है, ये हमारा एंड हो रहा है सेंटर राइट। उसके बाद जो इसकी दूसरी प्रॉपर्टी थी वो थी हमारी बिगिन, कि कहाँ से हमें अपना फर्स्ट कलर स्टार्ट करना था। तो हम यहाँ पे लिखते हैं अपनी बिगिन और यहाँ पे लिखते हैं alignment dot top centre, alignment dot top centre. तो आपको क्या होगा, जो हमारा पिंक कलर है वो आपको यहाँ से स्टार्ट देगा, टॉप सेंटर से। तो इसको सेव करेंगे तो यहाँ से हमारा पिंक कलर स्टार्ट हो गया, ये देखिए, ओके। इसके बाद जो दूसरी प्रॉपर्टी थी वो थी हमारी एंड, कि हमारा लास्ट कलर खत्म कहाँ पे होना चाहिए। तो उसको हम देते हैं alignment dot bottom centre, alignment dot bottom centre. तो आप देखोगे जो आप हमारा पर्पल कलर है वो यहाँ पे स्टॉप हो रहा होगा, ये देखिए, ये इसका मेजर पॉइंट होगा स्टॉपिंग, ठीक है। और आपको एक बीच में gradient दिख रहा है। इसके बाद जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी थी वो क्या थी हमारी स्टॉप्स। अब स्टॉप्स में क्या था, हमें दो वैल्यूज पास करनी थी क्योंकि हमने यहाँ पे दो कलर यूज किए। तो मान लीजिए हम जीरो पॉइंट टू और 0.6 पास करते हैं। तो अब क्या होगा, ये हमारा 0 है और ये हमारा 1 है। तो 0 से 0.2 तक हमें अपना पिंक कलर शो होगा, फिर 0.2 से 0.6 तक हमें gradient शो होगा और 0.6 से 1 तक हमें अपना पूरा पर्पल कलर शो होगा। तो इसको सेव करते हैं तो ये देखिए ये रहा हमारा 0.2 तक आपको पूरा पिंक, उसके बाद ये थोड़ा सा gradient और 0.6 से 1 तक आपको पूरा पर्पल। तो ये हो गया हमारा Linear gradient पूरा फिनिश। तो अब हम देखते हैं अगर हमें Container की अपनी shadow देनी होती है तो वो हम कैसे देते हैं। तो चलते हैं पहले पावर पॉइंट पे और उसका कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लेते हैं, फिर यहाँ के सीधे उसे सिंपली कोड कर देंगे। तो ये रहा हमारा पावर पॉइंट। तो जो हमारा Container था, मान लीजिए उसकी आपको एक shadow देनी थी, तो shadow देने के लिए आप क्या करोगे, जो उसकी डेकोरेशन प्रॉपर्टी होती है उसके अंदर ही प्रॉपर्टी है box shadow, आप इसको कॉल करोगे और इसके अंदर आपको एक लिस्ट पास करनी होती है अपनी बॉक्स शेडोज की। तो ये हमारी लिस्ट, और इसके अंदर आप दोबारा टाइप करोगे box shadow. तो यहाँ पे इसके अंदर आपको तीन प्रॉपर्टी डिफाइन करनी होती है। पहला तो आपका कलर, कि आप Container की shadow किस कलर में चाहते हो। दूसरा इसका ऑफसेट, कि आप किस डायरेक्शन में चाहते हो। तो ये आपकी दो डायरेक्शन होती है, एक एक्स और एक वाई। अगर आप यहाँ थ्री और थ्री पास करोगे तो ये थ्री आपको दिखेगी एक्स डायरेक्शन में और थ्री यूनिट्स आपको shadow दिखेगी वाई डायरेक्शन में। और तीसरी प्रॉपर्टी होती है उसमें ब्लर रेडियस, कि आपका कलर कितना ब्लर होना चाहिए। ओके, अब चल के इसे सिंपली कोड कर लेते हैं। तो देखिए ये रही हमारी बॉक्स डेकोरेशन प्रॉपर्टी, इसके अंदर हमारी प्रॉपर्टी है box shadow, ये रही हमारी box shadow. अब ये एक लिस्ट लेती है, इसके अंदर हमें अपने पास करनी है box shadow. अब यहाँ पे इसके अंदर जो तीन प्रॉपर्टीज थी वो पास कर देते हैं। पहला तो इसका कलर, कि हमें shadow किस कलर में चाहिए थी, तो मान लीजिए हम देते हैं कलर्स डॉट पर्पल। दूसरी प्रॉपर्टी ब्लर रेडियस, कि हमारा जितना भी कलर है वो कितना ब्लर्ड होना चाहिए, तो यहाँ पे मान लीजिए हम थ्री पास कर देते हैं। और तीसरी प्रॉपर्टी होती है इसकी ऑफसेट, कि हमें किस डायरेक्शन में अपनी shadow चाहिए, तो हम इसे देते हैं मान लीजिए थ्री कॉमा थ्री। अब इसे सेव करेंगे तो यहाँ पे आपको पर्पल shadow शो होगी। तो देखिए यहाँ पे आपको अपनी shadow शो हो रही है। ओके, अब हम क्या करेंगे, इस कलर की थोड़ी सी ओपेसिटी कम करेंगे, तब आपको ये सही से दिखाएगा। यहाँ पे ज़्यादा ही ब्लर हो गया विद ओपेसिटी जीरो पॉइंट फोर। अब सेव करेंगे तो यहाँ पे आपको बढ़िया सी shadow दिखेगी। देखिए बहुत ही फाइन सी shadow आ रही है। ओके, तो अगर हम इस वीडियो को रैप अप करें कि हमें Linear gradient कैसे यूज करना होता है, देखिए डेकोरेशन प्रॉपर्टी के अंदर gradient जो प्रॉपर्टी होती है उसके सामने आप अपना Linear gradient पास कर दीजिए। उसके अंदर आपको एक कलर्स की लिस्ट देनी होती है और आपको कलर स्टार्ट कहाँ से करना है और एंड कहाँ पे करना है, वो दोनों प्रॉपर्टी पास ऑन कर दीजिए। और अगर आपको स्टॉप प्रॉपर्टी उसके अंदर यूज करनी है तो ठीक है, अगर आप नहीं दोगे तो भी कोई इशू नहीं है। उसके बाद अगर आपको box shadow कैसे यूज करनी होती है, डेकोरेशन प्रॉपर्टी के अंदर सेम box shadow प्रॉपर्टी को कॉल करेंगे, वो एक लिस्ट लेता है शेडोज की, उसके अंदर आप दोबारा लिखोगे box shadow, तीन पैरामीटर पास करोगे। पहला तो आपका कलर जैसी आपको shadow चाहिए, उसके बाद ब्लर रेडियस की कितने ब्लर्ड होनी चाहिए आपकी shadow, तीसरा ऑफसेट की आपको किस डायरेक्शन में shadow चाहिए। ओके, तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आ गई। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, के लिए सी फ्रेंड्स।